The Lallantop Show, brought to you by Sensodent K and American Pistachios.
अभी लेके आए सेंसोडेंट के। टूथ का करंट गॉन तो लाइफ का करंट ऑन।
मैंने देखा कि लालू आलम और उसके चार पांच साथी मेरी तरफ बढ़ रहे हैं। उनके हाथ में लोहे की रॉड्स थीं। मुझे पता था कि अब क्या होने वाला है। मैं शांति से उनके मुझ तक पहुंचने का इंतजार करने लगी। लालू आलम ने आते ही मेरे सिर पर लोहे की रॉड से वार किया। मैं खून से भीग चुकी थी। चुनाव के समय की हिंसा पश्चिम बंगाल की एक पुरानी और बुरी आदत हो चुकी है। ऐसी ही एक आपबीती का जिक्र Mamata Banerjee ने अपनी आत्मकथा माय अनफॉरगेटेबल मेमोरीज में किया था। संयोग देखिए कि पश्चिम बंगाल में इस समय Mamata Banerjee की ही सरकार है और इसी कालखंड में हम Political Violence को एक नई शक्ल लेते हुए देख रहे हैं। राजनीतिक प्रतिद्वंदिता अब कार्यकर्ताओं के झगड़ों से एक कदम आगे बढ़ गई है और अब केंद्रीय जांच एजेंसियों के अधिकारियों पर हमले होने लगे हैं। पश्चिम बंगाल के इन हमलों की, इनके पीछे के कारणों की और थोड़ी बात इतिहास की भी आज करेंगे। नमस्कार स्वीकार कीजिए, अपन है कुलदीप और आप देखना शुरू कर चुके हैं The Lallantop Show. पश्चिम बंगाल के पूर्व मेदिनीपुर जिले में पड़ता है भूपति नगर। यहां दिसंबर दो हज़ार बाईस में एक घर में ब्लास्ट हुआ। इसी की जांच के सिलसिले में छह अप्रैल को नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी यानी एन आई ए की एक टीम भूपति नगर पहुंची। टीम यहां टी एम सी के नेता मनोब्रत जना और बलाई चरण मैती को गिरफ्तार करने पहुंची थी। एन आई ए के मुताबिक दोनों टी एम सी नेता धमाके के मुख्य साजिशकर्ता हैं। एन आई ए की टीम भूपति नगर में पांच जगहों पर तलाशी ले रही थी। उनके साथ सी आर पी एफ के कुछ जवान और कुछ महिला कांस्टेबल भी थे। और इस बीच जब एन आई ए के अधिकारी आरोपियों को गिरफ्तार करके ले जाने लगे तो कुछ स्थानीय लोगों ने कथित तौर पर लाठी डंडे से इस टीम पर हमला कर दिया। एन आई ए की टीम पर गाड़ी पर पथराव किया गया। इसमें एक अफसर को चोट भी आई। हालांकि एन आई ए की टीम दोनों आरोपियों को फिर भी जैसे तैसे किसी तरह अपने साथ कोलकाता ले गई। हमले के खिलाफ भूपति नगर थाने में शिकायत दर्ज कराई गई। भूपति नगर में तीन दिसंबर दो हज़ार बाईस को एक घर में बम ब्लास्ट हुआ था, जिसमें घर की छत उड़ गई थी। हादसे में तीन लोगों की जान गई थी। पिछले महीने अट्ठाईस मार्च को एन आई ए ने इसी मामले में पूछताछ के लिए टी एम सी के आठ नेताओं को अपने कोलकाता ऑफिस बुलाया था और इसी ब्लास्ट केस में अब इन दो टी एम सी नेताओं को गिरफ्तार किया गया है। कौन है ये दोनों टी एम सी नेता और स्थानीय राजनीति में इनका कितना प्रभुत्व या समर्थन है, बता रहे हैं पश्चिम बंगाल के इंडिया टुडे के जर्नलिस्ट अनुपम।
टी एम सी का एक जो आरोप है, जो गौर करने लायक बात है कि टी एम सी का कहना है कि एन आई ए के जरिए बी जे पी उसके जो संगठन है उसको कमजोर या खत्म करने की कोशिश में लगी हुई है। दरअसल ये बात टी एम सी इसलिए कह रही है कि इन दोनों की गिरफ्तारी से वहां पर जो वोट का संगठन है, जो वोटिंग प्रक्रिया है, उस पर काफी फर्क पड़ जाएगा और यही वजह है कि टी एम सी इस तरह की बात कह रही है, क्योंकि प्रभावशाली कितने हैं वो साफ पता चलता है कि जब आधी रात के वक्त या आधी रात के बाद एकदम सुबह भोर के वक्त जब एन आई ए की टीम पहुंची तब काफी संख्या में लोग इन दोनों के लिए वहां पर एकत्रित हो गए थे। तो ऐसे में उस पूरे इलाके में इन दोनों का काफी प्रभाव है और उनके इन दोनों के जाने से वोटिंग प्रक्रिया में फर्क पड़ेगा, इतना तो समझ में आ रहा है।
एन आई ए की टीम मनोब्रत और बलाई चरण को गिरफ्तार करके कोलकाता पहुंची ही थी कि खुद एन आई ए के अधिकारियों पर ही एफ आई आर दर्ज हो गई। ये एफ आई आर दर्ज कराई मनोब्रत की पत्नी मोनी जना ने। आरोप लगाया कि एन आई ए की टीम ने जांच के दौरान रात में बहाने से उनके घर में घुसने की कोशिश की, रोका तो मारपीट की, बदतमीजी की, घर में तोड़फोड़ की। एन आई ए अधिकारियों के खिलाफ भूपति नगर थाने में ही I P C की धारा तीन सौ चौवन यानी अश्लीलता और छेड़छाड़ और धारा चार सौ इकतालीस यानी अतिक्रमण के तहत एफ I R दर्ज की गई है। पुलिस इस मामले की जांच कर रही है। एन आई ए ने अपने ऊपर लगे सभी आरोपों का खंडन करते हुए एक बयान जारी किया। लिखा है कि एन आई ए ने पश्चिम बंगाल के भूपति नगर इलाके में जो कार्रवाई की उसके पीछे कोई दुर्भावना होने से हम इनकार करते हैं। अपने खिलाफ लगाए गए गैर कानूनी कार्यों के आरोपों को भी एजेंसी नकारती है। एजेंसी पर जो हमला हुआ वो अकारण था और एन आई ए को उसके कानूनी कर्तव्य पूरा करने से रोकने का प्रयास था। इस पूरे घटनाक्रम के बाद पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी दक्षिण दिनाजपुर पहुंचती हैं तो उनसे पत्रकार सवाल करते हैं इस घटना पर, तब वो कहती हैं कि हमला एन आई ए पर नहीं बल्कि महिलाओं पर हुआ है। एन आई ए अफसर रात में रेड करने पहुंचे थे, महिलाओं ने वैसा बर्ताव किया जैसा रात में किसी भी अनजान व्यक्ति के आने पर किया जाता है। दूसरी तरफ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सात अप्रैल को जलपाईगुड़ी में थे। यहां एक सभा को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा कि टी एम सी संविधान को चलने वाली पार्टी है, तभी उनके राज्य में जब जांच एजेंसियां जाती हैं तो उन पर हमले होते हैं।
टी एम सी, वामदल और कांग्रेस ने ये तीनों एक ही चट्टे बट्टे के साथी हैं। टी एम सी, वामदल, कांग्रेस ने एक दूसरे के भ्रष्टाचारियों को बचाने के लिए ये इंडी गठबंधन बनाया है। मैं कहता हूं भ्रष्टाचार मिटाओ, वो कहते हैं भ्रष्टाचारी बचाओ।
चार महीने में ये तीसरा मौका है जब पश्चिम बंगाल में किसी जांच एजेंसी की टीम पर हमला हुआ है। पहला मौका हम और आप जानते हैं sandeshkhali में क्या हुआ था। पांच जनवरी को पश्चिम बंगाल के कथित राशन घोटाले के केस में आरोपी शेख शाहजहां, जो कि टी एम सी नेता रहे, उनके घर पर ई डी की टीम रेड मारने पहुंची थी। तभी टीम पर कुछ स्थानीय लोगों ने हमला कर दिया। शेख शाहजहां पर आरोप है कि सूबे में पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम यानी पी डी एस का लगभग तीस फीसदी राशन उसकी मिली भगत से खुले बाजार में बेच दिया गया। बाद में शेख और उसके संगी साथियों पर sandeshkhali की महिलाओं से उत्पीड़न के आरोप भी सामने आए। जांच अधिकारियों पर हमले का दूसरा वाकया Sandeshkhali में ईडी की टीम पर हमला हुआ और उसके कुछ ही घंटे बीते थे कि बनगांव नाम की जगह पर भी ईडी की टीम पर हमला हुआ। यहाँ भी ईडी की टीम टीएमसी के एक नेता को गिरफ्तार करने पहुंची थी। इन मामलों पर ज्यादा जानकारी दे रहे हैं पत्रकार अर्कमॉय मजूमदार।
जनवरी पाँच में दो घटनाएं ऐसी घटी थी, एक sandeshkhali में जो कि नॉर्थ चौबीस परगनाज में है और दूसरा घटा था बोनगांव में जो भी नॉर्थ चौबीस परगनाज में है। sandeshkhali में जो हुआ था वो घटना बहुत बड़ा बन गया जब उसके बाद वहाँ पे महिलाएं जो हैं, महिलाएं रास्ते पे निकल के वहाँ के जो लोकल टीएमसी लीडर है शेख शाहजहां और उनके जो जो और लोग हैं, उनके जो पूरा गैंग है उसके खिलाफ आवाज़ उठाने लगे वो। लेकिन इस घटना का शुरुआत हुआ था पाँच जनवरी को जब ईडी एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट के लोग गए थे शेख शाहजहां के घर रेड करने, उनको रेड करने नहीं दिया गया, उनके ऊपर अटैक किया गया और वो अटैक जानलेवा भी कहा जा सकता है उसको, क्योंकि कुछ ऐसे लोग थे, कुछ ऐसे ईडी ऑफिसर्स थे जिनको जिनके सर पे भी चोट आई थी। और उसी घटना के कुछ घंटों बाद ऐसा घटना घटा बोनगांव में, जहां एक लोकल तृणमूल लीडर के घर जब वो रेड करने गए और जब उस लीडर को अरेस्ट करके ईडी वापस जा रही थी तब भी उनको रोका गया, उनके ऊपर अटैक किया गया। अभी इन इस तीन इन तीनों घटना में एक पैटर्न नोटिस किया जा सकता है। सबसे बड़ी बात, महिलाएं जो है गांव के, उनको आगे कर दिया जाता है। जो सिक्योरिटी फोर्सेस है उनमें ज़्यादातर पुरुष होते हैं जो इन महिलाओं को अटैक या रिएक्ट करना करने से थोड़े झिझकते हैं और पीछे से जो मेल विलेजर्स है ये अटैक चलाते रहते हैं। अब ये जो विलेजर्स या गांव वाले जिनको हम कह रहे हैं वो क्या सच में विलेजर्स है, ये एक सवाल है। और सबसे बड़ी बात, इससे भी बड़ी बात ये है कि तीनों घटनाओं में प्रशासन जो है वो उसका जो रोल है वो थोड़ा क्वेश्चनेबल है।
आखिर क्यों पश्चिम बंगाल से लगातार जांच एजेंसियों पर हमले की खबर आ रही है? क्यों Pre Poll Violence की आंच जांच एजेंसियों तक पहुंच रही है? इसका एक बड़ा कारण ये कहा जा सकता है कि विपक्ष शासित राज्यों में जांच एजेंसियों की विश्वसनीयता में कमी आई है। उदाहरण के तौर पर Mamata Banerjee का ये बयान, दक्षिण दिनाजपुर में उन्होंने कहा कि एनआईए लोकसभा इलेक्शन से ठीक पहले दिसंबर दो हज़ार बाईस के मामले में लोगों को क्यों गिरफ्तार कर रही है? क्या भाजपा को लगता है कि वो हर बूथ एजेंट को गिरफ्तार करके चुनाव जीत लेंगे? कमोबेश यही आरोप टीएमसी के राष्ट्रीय महासचिव अभिषेक बनर्जी ने भी सोशल मीडिया पर लगाए। उन्होंने लिखा कि एनआईए और भाजपा के बीच गठजोड़ हो रहा है, टीएमसी नेताओं और आदर्श आचार संहिता के खिलाफ साजिशें रची जा रही हैं, ये मिलीभगत है, चुनाव आयोग चुप्पी साधकर अपने दायित्वों की अनदेखी कर रहा है।
विपक्ष का ये आरोप अगर आप पूरे देश में देखें तो विपक्ष का ये आरोप अब लगभग स्थायी हो गया है कि ई डी, सी बी आई और दूसरी जांच एजेंसियां एक तरफा और राजनीति से प्रेरित कार्रवाई कर रही हैं। इसीलिए बाद के दौर में विपक्ष के कई नेता अलग अलग मुद्दों पर उस आवृत्ति से सी बी आई जांच की मांग नहीं करते जैसे पहले किया करते थे। ऐसी कई मिसालें हैं। ताज़ा मिसाल उत्तर प्रदेश की है, जब सपा नेता अखिलेश यादव ने मुख्तार अंसारी की मौत की सुप्रीम कोर्ट से जांच की मांग की, कहा कि सरकार न्याय दिलाएगी ये भरोसा नहीं है। क्या पश्चिम बंगाल में लॉ एंड ऑर्डर का गला घोंटने वाली ताज़ा घटनाओं के पीछे केंद्रीय एजेंसियों से ये ट्रस्ट डेफिसिट हो सकता है जो विपक्ष और केंद्रीय एजेंसियों के बीच आया है? हमने पूछा सीनियर जर्नलिस्ट जयंत घोषाल से।
पश्चिम बंगाल के जो पॉलिटिकल कल्चर है, क्योंकि मैं लेफ्ट पीरियड भी देखा, उस समय भी पॉलिटिकल वायलेंस एक सक्सेस देता है। ये एक अजीब संस्कृति है, राजनीतिक संस्कृति अलग है। ये दूसरे राज्य में, हिंदी हार्टलैंड में, जैसे बिहार में भी पहले होता था चुनाव के समय, लेकिन अभी बिहार में भी ये परंपरा अभी नहीं दिखता है, इतना नहीं दिखता है। लेकिन पश्चिम बंगाल में ये एक नेचुरल फेनोमेनन है। मैं इसके लिए पश्चिम बंगाल में जो मतलब जो कल्चर है, पॉलिटिकल कल्चर है, कभी कभी लगता है कि यहाँ वायलेंस का एक पॉलिटिकल कल्चर है। ऐसे कोई इलेक्शन कमीशन भी इसको कंट्रोल नहीं कर सकते हैं। देखिए, अभी तो पैरामिलिट्री फोर्स भी है ना, और पैरामिलिट्री फोर्स बहुत ज्यादा है, और वो कब से यहाँ पीस मार्च कर रहे हैं। मेरा कहना है कि इसे टू वे ट्रैफिक, क्योंकि ये पश्चिम बंगाल में अभी तृणमूल कांग्रेस के भी वर्कर्स को इंजर्ड और विक्टिम हो रहा है, बी जे पी का भी हो रहा है, और वो जो सरकारी कर्मचारी के ऊपर जो अटैक, ये भी सी पी एम के जमाने से हो रहा है। और ये परंपरा को बंद करने के लिए जागरूकता जो है वो आम जनता का जागरूकता सबसे पहले होना चाहिए।
जांच अधिकारियों पर हो रहे हमले पश्चिम बंगाल के पॉलिटिकल वायलेंस का ही नेक्स्ट लेवल दिख रहे हैं, जिसका पश्चिम बंगाल में लंबा इतिहास रहा है। चुनाव के समय हिंसा दूसरे राज्यों में भी होती है, लेकिन अनिवार्य रूप से नहीं। पश्चिम बंगाल थोड़ा अलग है। पंचायत चुनाव हो या विधानसभा से लेकर लोकसभा, सूबे में चुनाव के आसपास हिंसा की घटनाएं खूब होती हैं। एक उदाहरण दो हज़ार अठारह पंचायत चुनाव का है। बमबारी, बूथ कैप्चरिंग, गोलीबारी सब हुई। यहाँ तक कि पत्रकारों पर हमले किए गए। ऐन चुनाव वाले दिन तेरह लोगों की मौत हुई थी। पूरे चुनाव के दौरान कम से कम बीस लोगों ने जान गंवाई थी। दो हज़ार इक्कीस के पश्चिम बंगाल विधानसभा चुनाव से भी पहले और बाद में जमकर हिंसा हुई थी, जिसमें भी दस लोगों की मौत हो गई थी। पश्चिम बंगाल के किसी भी पॉलिटिकल एक्सपर्ट से आप बात करेंगे, पूछेंगे, तो वो एक लाइन ज़रूर आपसे कहेंगे कि यहाँ की राजनीति में हिंसा इतिहास और संस्कृति का हिस्सा रही है। ये वही पश्चिम बंगाल है जिसे शाहजहां के बेटे और सत्रहवीं सदी में बंगाल के गवर्नर रहे मिर्जा शाह शुजा ने शांतिप्रिय बताया था बंगाल को। इसके एक सदी के भीतर सत्रह सौ सत्तर में बंगाल में अकाल पड़ा, मौतें हुई, खूब हिंसा हुई। एक सदी बाद अठारह सौ सत्तर और अठारह सौ अस्सी के बीच भी कुछ ऐसा ही हुआ, अकाल, मौतें और हिंसा। बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय ने भी अपने उपन्यास आनंद मठ में इसका जिक्र किया कि किस किस तरह से अकाल के कारण पश्चिम बंगाल में बार बार हिंसा भड़की। आज़ादी से पहले भी उन्नीस सौ तैंतालीस में ऐसा ही हुआ। अकाल में लाखों लोगों की मौत हुई। फिर तीन साल बाद उन्नीस सौ छियालीस में भीषण दंगे हुए। मुस्लिम लीग ने पाकिस्तान की मांग को लेकर डायरेक्ट एक्शन का आह्वान किया था। कलकत्ता की सड़कों पर हजारों लोग मारे गए। आज भी लोग इसे किताबों में the great Calcutta killing के नाम से पढ़ते हैं। जयंतो घोषाल बताते हैं कि पश्चिम बंगाल की फितरत ही कुछ ऐसी है। आज़ादी की लड़ाई के दौरान भी हार्ड लाइन लेने वाले कई नेता यहाँ की ज़मीन से निकले थे। घोषाल के मुताबिक सुभाष चंद्र बोस हों या खुदीराम बोस, जो गर्म मिजाज के नेता थे, उनमें ज़्यादातर बंगाली थे। साल उन्नीस सौ ग्यारह में जब अंग्रेज़ों ने राजधानी कलकत्ता से दिल्ली शिफ्ट की, उसके पीछे भी एक कारण था, क्योंकि अंग्रेज़ों की शब्दावली में पश्चिम बंगाल में एक्सट्रीमिस्ट मूवमेंट बढ़ रहा था। इस बारे में विस्तार से बता रहे हैं जयंतो घोषाल।
ये समझना बहुत जरूरी है। देखिए, ब्रिटिश कैलकाटा में कैपिटल था, Calcutta was the British capital, और हमारे यहाँ जो गवर्नर्स हाउस है वो एक्चुअली वाइसरायज हाउस है। यहाँ के जो हाई कोर्ट है वो एक्चुअली सुप्रीम कोर्ट था। तो ये नाइनटीन इलेवन में ब्रिटिश कैपिटल ट्रांसफर करके दिल्ली में लेके चले गए। क्यों? ब्रिटिश का सोच था कि यहाँ ब्रिटिश लोग टेररिस्ट बोलते थे, हम लोग तो फ्रीडम फाइटर्स बोलते थे। तो टेररिस्ट एक्टिविटीज सबसे ज्यादा पश्चिम बंगाल में हो रहे हैं और अटैक ब्रिटिश लोगों को, ये जो खुदीराम से लेके बिनय बादल दिनेश राइटर्स बिल्डिंग में जाके, तो इसका एक काउंटर रिएक्शन वो ब्रिटिश ने कैपिटल ही शिफ्ट कर दिया।
कारण और इतिहास कुछ भी हो, चुनाव से पहले हिंसा की ऐसी खबरें आना और जांच अधिकारियों पर बार बार हमले होना शासन प्रशासन की बड़े स्तर पर नाकामी का सबूत है। हमने ममता पर हमले के जिक्र से बात शुरू की थी, उसके आगे क्या हुआ तो वो भी आपको बता देते हैं, फिर पश्चिम बंगाल की कहानी आज पूरी करते हैं। हमला सोलह अगस्त उन्नीस सौ नब्बे को हुआ था Mamata Banerjee पर। तब वो कांग्रेस में थी। राज्य में कांग्रेस ने सरकारी बसों के बढ़े किराए के खिलाफ सी पी एम सरकार के विरोध में हड़ताल बुलाई थी। इसी दौरान ममता पर हमला हुआ था। कई दिनों तक अस्पताल में भर्ती रहने के बाद वो ठीक हुई थी। कई साल बाद दो हज़ार ग्यारह में सी पी एम नेता लालू आलम ने Mamata Banerjee से माफी मांगी थी। दो हज़ार उन्नीस में लालू आलम को इस केस से बरी भी कर दिया गया। बड़ी खबर में आज इतना ही। अब चलते हैं सुर्खियों पर। राजधानी दिल्ली में आठ अप्रैल का दिन भी इवेंटफुल रहा। स्वास्थ्य सुविधाओं पर चर्चा के लिए दिल्ली विधानसभा का विशेष सत्र बुलाया गया था, जिसमें अधिकतर समय हंगामा ही होता रहा। भाजपा के विधायक लगातार आम आदमी पार्टी पर भ्रष्टाचार के आरोप लगाते रहे और इधर आम आदमी पार्टी के विधायक भाजपा पर जांच एजेंसियों के दुरुपयोग का आरोप लगाते रहे।
घोटाला इतना बड़ा है कि निश्चित रूप से इसमें जो भी दोषी है वहां तक तो पहुंचने की कोशिश करेगी ही जांच एजेंसी। अब रही बात कि इस शराब घोटाले में आतिशी और सौरभ भारद्वाज, आप दोनों का नाम अरविंद केजरीवाल जी ने दिया और आतिशी जी ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में durgesh pathak और राघव चड्ढा जी का नाम दिया। तो मेरा मानना है कि जब ये लोग खुद ही बता रहे हैं कि इस घोटाले में ये ये भी हैं, तो जांच एजेंसी को ये जांच तो करनी पड़ेगी।
दिल्ली का चुनाव इस बार चुनाव नहीं रहेगा, दिल्ली का चुनाव भी अब आंदोलन बनेगा। और आंदोलन जिस तरह से इक्कीस तारीख के बाद पूरे दिल्ली में अभियान चला और रामलीला मैदान में हमने जनशक्ति से जवाब दिया इस तानाशाही का, उसी तरह से पूरे दिल्ली के अंदर आज के बाद से घर घर जाएंगे, लोगों से मिलेंगे, लोगों को जोड़ेंगे, हर दिल्ली वाले को खड़ा करेंगे। जिन लोगों ने अरविंद केजरीवाल को मुख्यमंत्री बनाया उनके साथ मिलकर के पच्चीस मई को इस आंदोलन की पूर्णाहुति होगी।
मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी के विरोध में आम आदमी पार्टी के तमाम नेता जंतर मंतर पर भी जुटे। एक दिन का उपवास रखकर गिरफ्तारी का सांकेतिक विरोध उन्होंने किया। ये हुई अदालत के बाहर की बात। अदालत के अंदर भी केजरीवाल का मामला उठा। दिल्ली हाईकोर्ट में एक बार फिर याचिका लगाकर मांग की गई कि केजरीवाल को मुख्यमंत्री पद से हटाया जाए और फिर नतीजा वही रहा, याचिका खारिज हो गई। इसके पहले भी इस तरह की मांग करने वाली तीन याचिकाएं कोर्ट खारिज कर चुका है। इस बार कोर्ट ने जमकर फटकार भी लगाई, कहा कि ये याचिका पब्लिसिटी के लिए लगाई गई है और पिटिशनर को इसकी भारी कीमत चुकानी पड़ सकती है। याचिका दाखिल किसने की थी? याचिका दाखिल की थी आम आदमी पार्टी के पूर्व विधायक संदीप कुमार ने। संदीप कुमार सुल्तानपुर माजरा से आप विधायक रह चुके हैं। दिल्ली सरकार के कैबिनेट में वो महिला और बाल विकास मंत्री भी थे। साल दो हज़ार सोलह में एक प्राइवेट सी डी लीक होने और सेक्सुअल हैरेसमेंट के आरोपों के बाद उन्हें पार्टी से निलंबित कर दिया गया था। इसके बाद इकतीस अगस्त दो हज़ार सोलह को अरविंद केजरीवाल ने संदीप कुमार को कैबिनेट पद से भी हटा दिया था और फिर उन्हें बाद में पार्टी से भी निष्कासित कर दिया गया था। आम आदमी पार्टी से जुड़ा एक और अपडेट ये है कि आम आदमी पार्टी के विधायक और जो गोवा में चुनाव हुआ था उसमें आम आदमी पार्टी की ओर से चुनाव प्रभारी durgesh pathak को शराब नीति के ही मामले में आज ई डी ने समन भेजा और उनसे पूछताछ जारी है। यानी इस जद में अब ऐसा लगता है कि आम आदमी पार्टी का एक और नेता आ गया है। अब बात जम्मू कश्मीर की anantnag lok sabha सीट की, जहां पर होने वाला चुनाव अब रोचक होगा। कारण यहां से राज्य के दो पूर्व मुख्यमंत्रियों ने चुनाव लड़ने का ऐलान कर दिया है, mehbooba mufti और गुलाम नबी आज़ाद। उधर जम्मू कश्मीर की एक और प्रमुख पार्टी नेशनल कॉन्फ्रेंस ने भी क्षेत्र के प्रभावशाली गुर्जर नेता मियां अल्ताफ को अपना कैंडिडेट बनाया है। नेशनल कॉन्फ्रेंस को कांग्रेस का साथ मिला है और दोनों दलों में तीन तीन सीटों पर सहमति बन गई है। जम्मू, लद्दाख और उधमपुर की सीट पर कांग्रेस अपने उम्मीदवार उतारेगी। वहीं अनंतनाग, बारामूला और श्रीनगर की सीट पर National conference को वो समर्थन देगी। जम्मू कश्मीर के पूर्व मुख्यमंत्री और नेशनल कॉन्फ्रेंस के उपाध्यक्ष omar abdullah ने दिल्ली में कांग्रेस के साथ संयुक्त प्रेस कॉन्फ्रेंस करके इसका ऐलान किया है।
हमारी मुकम्मल कोशिश होगी कि जम्मू कश्मीर लद्दाख की छः की छः सीटों पे इंडिया अलायंस की जो ये हमारी छः उम्मीदवार हैं, हम यहाँ से कामयाब होके अगले पार्लियामेंट में जम्मू कश्मीर लद्दाख के लोगों की जो उनके जज्बात हैं, उनके जो इरादे हैं, उनकी हम सही मायने में वहाँ पे तर्जुमानी कर सकें।
इंडिया अलायंस की सहयोगी दल पी डी पी कश्मीर घाटी की तीन सीटों पर अलग चुनाव लड़ेगी। महबूबा ने जम्मू और उधमपुर की सीटों पर कांग्रेस को समर्थन देने की बात भी कही है, लेकिन अनंतनाग की सीट पर mehbooba mufti के ऐलान के बाद ये तय है कि राज्य में इंडिया अलायंस से पी डी पी एक तरह से बाहर हो चुकी है। सब कुछ ठीक नहीं इन तीनों पार्टियों के बीच। अनंतनाग से सांसद रह चुकी mehbooba mufti के इस बार वहां से चुनाव लड़ने के ऐलान से एक हफ्ता पहले ही नेशनल कॉन्फ्रेंस ने अपना कैंडिडेट उतार दिया था। महबूबा ने अपनी उम्मीदवारी की घोषणा करते वक्त इस बात पर दुख भी जताया, कहा कि नेशनल कॉन्फ्रेंस ने उनसे बिना सलाह किए उम्मीदवार की घोषणा कर दी। उन्होंने और क्या कुछ कहा वो सुनवाते हैं आपको।
हमने कांग्रेस की जो अलायंस को जो हमने उसके साथ हाथ मिलाया, उनका सपोर्ट किया है, इसलिए नहीं किया है कि वो मुझे सपोर्ट करें या नहीं करें। और दूसरा, मैं तो इस वक्त आपके जरिए, चाहे नेशनल कॉन्फ्रेंस के मेरे लोग हों, चाहे कांग्रेस के मेरे लोग हों, पी डी पी के तो मेरा वर्कर मेरे साथ है, मैं उनसे भी गुजारिश करूंगी, अपील करूंगी। इस वक्त जम्मू कश्मीर बहुत मुश्किल हालात से गुजर रहा है, मेरी आवाज़ कमज़ोर है, जब तक आप मेरी आवाज़ के साथ आवाज़ नहीं मिलाएंगे तो इसमें कांग्रेस और पी डी पी की बातें, मैं नेशनल कॉन्फ्रेंस को भी गुजारिश करती हूँ, वर्कर्स को गुजारिश करती हूँ कि साथ दीजिए, ताकि जो जम्मू कश्मीर की इस वक्त हमारी तकलीफ है उसको हम दिल्ली के दरबार तक पहुँचा सकें।
दूसरी तरफ बी जे पी ने अनंतनाग से अभी तक कैंडिडेट की घोषणा नहीं की है। गुलाम नबी आज़ाद के अनंतनाग से उतरने के बाद मुकाबला त्रिकोणीय माना जा रहा है। पांच दशकों तक कांग्रेस नेता रहे गुलाम नबी आज़ाद ने साल दो हज़ार बाईस में कांग्रेस से इस्तीफा दे दिया था। इसके बाद से वो कई दफ़ा सार्वजनिक मंचों पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और उनकी नीतियों की तारीफ कर चुके हैं। जब वो राज्यसभा से रिटायर हुए थे तो प्रधानमंत्री भी भावुक हो गए थे, आपको याद होगा। अब बारी लोकसभा चुनाव से जुड़े दिन भर के अपडेट्स की।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आठ अप्रैल को महाराष्ट्र के चंद्रपुर में थे। उन्होंने यहाँ पर जनसभा को संबोधित किया। कहा कि दो हज़ार चौबीस का लोकसभा चुनाव स्थिरता बनाम अस्थिरता के बीच का एक चुनाव है। एक और भारतीय जनता पार्टी है जिसका ध्येय है देश के लिए कड़े फैसले लो, बड़े फैसले लो। दूसरी ओर कांग्रेस है जिसका मंत्र है कि जहां भी सत्ता पाओ खूब मलाई खाओ। ऐसी बात प्रधानमंत्री मोदी ने अपनी जनसभा में कही।
लेकिन मैं देख रहा हूं आपके उत्साह में, आपके जोश में और आपके जज्बे में कोई कमी नहीं है।
दूसरी तरफ राहुल गांधी सोमवार को थे मध्य प्रदेश के शहडोल में। उन्होंने भी यहाँ जनसभा को संबोधित किया, लेकिन सभा के बाद राहुल गांधी को शहडोल में ही रुकना पड़ गया। दैनिक भास्कर की एक खबर के मुताबिक उनका हेलीकॉप्टर फ्यूल की कमी के कारण उड़ान नहीं भर सका, जिसके बाद ये तय हुआ कि आठ तारीख की रात राहुल गांधी शहडोल में ही रुकेंगे। यहाँ से कल सुबह यानी नौ तारीख की सुबह वापसी में रवाना होंगे। कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष जीतू पटवारी ने बताया कि हेलीकॉप्टर के लिए भोपाल से फ्यूल मंगवाया गया था, लेकिन मौसम खराब था, इसलिए समय पर फ्यूल शहडोल तक नहीं पहुंच सका। राहुल गांधी ने भी यहाँ जनसभा को संबोधित किया। क्या कहा, सुनते जाइए।
रोजगार कहां से मिलेगा, कैसे मिलेगा? आज मैं इस भाषण में आपको जवाब देने आया हूं। सबसे पहले हिंदुस्तान की सरकार में तीस लाख सरकारी वैकेंसीज हैं। तीस लाख सरकार के पास रोजगार है जो बीजेपी के लोग आपको देते नहीं हैं। वो आपको कॉन्ट्रैक्ट पे काम देते हैं, आपसे मजदूरी करवाते हैं, मगर सरकारी नौकरी आपको नहीं देते। इसीलिए हमारा पहला कदम, जैसे ही हमारी सरकार बनेगी, ये जो तीस लाख सरकारी नौकरियां हैं हम आपके हवाले कर देंगे।
एक और रोचक बयानबाजी देखने को मिली जब मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान आठ अप्रैल को पहुंचे पांढुरना। चुनावी सभा करने पहुंचे शिवराज से जनता ने कहा कि भाई साहब आपको मुख्यमंत्री बनाएंगे। जवाब में शिवराज सिंह चौहान मुस्कुराए और कहा कि ऐसे कह रहे हो जैसे आपको ही बनाना है। बता दें कि यहाँ से भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी हैं विवेक बंटी साहू। पांढुरना छिंदवाड़ा की जो लोकसभा है उसके अंतर्गत आता है, जहाँ से फिलहाल जो कम पूर्व मुख्यमंत्री है मध्य प्रदेश के रहे हैं कमलनाथ, उनके बेटे नकुलनाथ यहाँ से सांसद हैं। यहाँ जब शिवराज सिंह चौहान पहुँचे तो उन्होंने ये कहा भी जनता से कि आपके जो सांसद हैं उनसे आप पिछले पाँच सालों का हिसाब मांगिए और तब फिर उनके लिए जाकर वोट करना है कि नहीं करना है वो आप तय करिए। लेकिन इस बीच मंच से शिवराज सिंह चौहान और उनके समर्थकों की जो ये बयानबाजी रही वो खासी सुर्खियों में है।
और अब आज का चुनावी किस्सा, जिसका जिक्र रामचंद्र गुहा ने अपनी किताब इंडिया आफ्टर गांधी में किया है। बताया है कि जब देश में पहली बार उन्नीस सौ बावन में चुनाव हुए तो कैसे मतदान केंद्र बनाए गए, कैसे वोट डलवाए गए? उस चुनाव में करीब सवा दो लाख मतदान केंद्र बनाए गए थे, लेकिन उस वक्त ई वी एम वगैरह तो थी नहीं, तो वोट पड़े कैसे थे? कुल बीस लाख मतपेटियां बनी थी जिसमें जिसमें लोग जिसके जरिए वोट डाल सकें। हर पार्टी के नाम की अलग अलग पेटी थी, यानी जिसे जिस पार्टी को वोट डालना है वो उसके नाम से बनी पेटी में मतपत्र डाल दे। और इस तरह हुए थे देश में पहले मतदान। आज का लल्लन टॉप शो यहीं तक। अपना और अपनों का ख्याल रखिए, देखते रहिए The Lallantop. शुक्रिया, शुभ रात्रि।